गर में राम चरत मानस हैं अगर साथ हैं तो साथ में निशान लगाईए घर जाकर घर बिल्कुल अयोध्यकांड की पहली चौपाई दोहे के बाद स्रीगूर चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधार बर्नो रगुवर विमल यश जो दायक फल चात इसके बाद आठ चौप चौपाईयों का प्रतिदिन पाठ करिए प्रतिदिन पाठ करिए प्रतिदिन पाठ करिए हमने पूझ डॉंगरे जी महराज के श्रीमुक से सुना था इन आठ मांगलिक चौपाईयों का पाठ जो प्रतिदिन करेंगे मुश्किल से डेड़ दो मिनट लगता है इतना पाठ करने में बस ज्यादा ज्यादा दो मिनिट इस दो मिनिट के पार्ट को जो प्रतिदिन करेंगे वो जी डॉंगरे जी महराज कहा करते थे उनके घर में अमीरे कितनी आएगी ये तो नहीं कहा जा सकता लेकिन उनके घर में कभी गरीबी नहीं आ सकती ये गारेंट ये चौपा यो अमीरी कितनी आएगी ये नहीं बाद लेकिन उनके घर में कभी गरीबी प्रवेश नहीं करेगी आज मेरे साथ गाईए तल से फिर अपने इस्थान पर अपने गाओं में जाकर गाईए मुश्किल से दो मिट लगेगा हमारे साथ पहले बजाईए फिर गाएंगे जब ते राम ब्याही घर आई जब ते राम ब्याही घर आई नितनव मंगल मोद बदाई भूबन चारी दस भूधर भारी सुक्रत में गपर सही सुखवारी रिदे सिदे संपति नदे सुहारी ओ मागे आवध हम गो दे कहुं आई कहिर जाई कछु नगर विभूती जनो इतनिया विरंची कर तूती सावविदी सवपूर लोग सुखारी राम चंद मुखत चंद लेहारी जब ते राम व्याही घर आए जब ते राम व्याही घर आए ये दो मिनट का पाठ प्रतिदिन करिया है जब सी भगवान विवाहित होकर शिरी अवद आए है अयोद्या में उत्सवों की धूम मचके नित्य नव मंगल मोद बधाए नित्योत सबो नित्य सोख्यो नित्य श्री नित्य मंगल लड़ू लड़क रहे मोदक प्रिय मुद मंगल दाता मोद माने आनंद और मोद माने लड़ू लड़ूआ लड़क रहे क्यों? क्योंकि लक्षमी नारायन सशरीर आकर विराजमान हो अब कमी किसकी हो इतना वईभव इतना वईभव सुकृत मेग बरसाई सुखुबारी पुन्यों के मेग पुन्यों के बादल अयुद्या में दिनराथ सुखों की घंगोर वर्षा कर रहे है और जब घंगोर वर्षा होती है तो नदियों में बाड़ आती है पूछा गया कौन से नदी में बाड़ आई सरियू में यमना जी में गंगा जी में कौन से नदी में बोले रिदि सिद्य संपत नदी सोहाई रिद्य और सिद्य की नदियों में बाड़ आई पूछा कौन से सागर में जाकर मिली है ये प्रश अयोध्या रूपी सागर में अपने को उडेल रही इतना वईभव कही न जाए कचु नगर भी भूती नगर के वईभव का वरणन कोई शब्द में कर नहीं सकता जन्व इतनी विरंच कर तूती और अयोध्या के नागरिकों को बंधो और बेनों सबसे बड़ा सुख्या है इतने सुख में इतने वईभव में इतनी संब्रद्धी संपत्ति में नित्य भगवान का दर्शन हो रहा है इससे बड़ा और कोई सुख नहीं है